हेलो साथियों, मैं सुभाष डागर आप सभी का Skilled Hindustan के एजुकेशन मंच पे हार्दिक स्वागत करता हूं। सबसे पहले सभी साथियों को Skilled Hindustan परिवार की तरफ से कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। चलिए हम आगे चर्चा करते हैं आज के हमारे टॉपिक पर। आज का हमारा टॉपिक है ट्रांसफार्मर DC पे काम क्यों नहीं करता है, why transformer does not works on direct current. चलिए हम बात करते हैं। जैसा कि आपको ये दिख रहा है, ये एक ट्रांसफार्मर का इक्विवेलेंट सर्किट है। ये हमारी प्राइमरी वाइंडिंग है, ये सेकेंडरी वाइंडिंग है, ये हमारा कोर है जिसके थ्रू फ्लक्स ट्रेवल करता है। सबसे पहले मैं फ्लक्स के बारे में कुछ बेसिक चीज़ बता देता हूँ आपको। फ्लक्स क्या होता है? फ्लक्स एक तरह से नंबर ऑफ मैग्नेटिक लाइंस होती है। नंबर ऑफ मैग्नेटिक लाइंस को ही फ्लक्स कहते हैं। Flux inductance, inductance and current पे डिपेंड करता है। जैसे कोई भी कोयल होती है, हम अगर उसमें करंट फ्लो करवाते हैं तो उस कोयल के अंदर मैग्नेटिक लाइंस जनरेट होती है, उन्हीं मैग्नेटिक लाइंस को हम फ्लक्स कहते हैं। तो आई होप फ्लक्स समझ में आ गया होगा आपको। इसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं ट्रांसफार्मर के वर्किंग प्रिंसिपल की। हम बेसिक चर्चा करेंगे इसके बारे में। ट्रांसफार्मर का वर्किंग प्रिंसिपल कुछ ऐसा है, ये Faraday's law of mutual inductance पे डिपेंड करता है। मतलब फैराडे के म्यूचुअल इंडक्टेंस लॉ पे ये वोल्टेज इंड्यूस करता है सेकेंडरी वाइंडिंग में। जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है उसका फॉर्मूला होता है E equals to N d phi upon D T, जहाँ पे एन होता है वो नंबर ऑफ टर्न्स होता है, फाई होता है फ्लक्स होता है। जो ये पोर्शन है इसको हम बोलते हैं, ये वाला पोर्शन है इसको बोलते हैं rate of change of flux, कि फ्लक्स के चेंज होने की दर। जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है वो डिपेंड करता है फ्लक्स के चेंज होने की दर पे, कि फ्लक्स एक सेकंड में कितने टाइम्स चेंज हो रहा है, कितनी बार चेंज हो रहा है, तो ये उस पर डिपेंड करेगा, कितना चेंज हो रहा है उस पर डिपेंड करेगा। चलिए हम बात करते हैं इसके बाद। अब एक बार हम बेसिक देख लेते हैं डीसी और एसी क्या होता है, डायरेक्ट करंट और अल्टरनेटिव करंट। डायरेक्ट करंट होता है एक स्केलर क्वांटिटी होती है जिसका ओनली मैग्नीट्यूड होता है, उसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती है। बट अल्टरनेटिंग करंट होती है वो वेक्टर क्वांटिटी होती है उसका मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है। जैसे इसकी ये पहले इस डायरेक्शन में ट्रेवल की, फिर डाउन डायरेक्शन में गई, फिर इस डायरेक्शन में गई, और ये इसका एक मैग्नीट्यूड हो गया। लाइक that मान लो मैंने बोल दिया ये टेन एम्पियर है, यहाँ पे माइनस टेन एम्पियर पे ये ट्रेवल गई। बट इसमें क्या है कि ओनली बस टेन एम्पियर है, ये कहीं चेंज हो रहा है कि ये ऑल टाइम पीरियड के दौरान कांस्टेंट है। अब <clears throat> मैं डायरेक्ट करंट में बात करूं तो अगर ये चेंज नहीं हो रहा तो इसकी वजह से जो फ्लक्स जनरेट होगा वो भी कांस्टेंट रहेगा, वो भी चेंज नहीं होगा। अब इसमें फ्लक्स चेंज नहीं हो रहा तो यहाँ से हमें एक चीज़ समझ आ रही है कि जो ये होता है इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है, N d phi upon d t होता है, इसका मीनिंग है rate of change of flux, कि फ्लक्स में परिवर्तन की दर। बट यहाँ तो फ्लक्स में चेंज नहीं हो रहा, तो फ्लक्स में चेंज होने की दर क्या हो गई, जीरो हो गई। अगर ये जीरो हो गई तो मेरा इंड्यूस्ड ईएमएफ जीरो हो गया। तो यहाँ जो हम लेते हैं ये जो ई टू होता है वो फाइव वन के, सॉरी जो ये मेरी ये वाली कोर है इसमें जो फ्लक्स जनरेट होगा ये इसका इंड्यूस्ड ईएमएफ है ई वन, तो इसकी वजह से जो फ्लक्स जनरेट होगा उसी की वजह से तो यहाँ पे इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा। और यहाँ जो ये जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा वो इस पर डिपेंड करेगा, यहाँ फ्लक्स में परिवर्तन की दर तो जीरो है तो यहाँ पे इंड्यूस्ड ईएमएफ जीरो होता है। तो इसीलिए ट्रांसफार्मर DC को स्टेप अप और स्टेप डाउन नहीं करता है, क्योंकि ट्रांस जो डायरेक्ट करंट होता है या डीसी जो अपना होता है, डीसी वोल्टेज है, उसमें क्या होता है फ्लक्स के चेंज होने की दर जीरो होती है, इस वजह से इंड्यूस्ड ईएमएफ जीरो होता है। अब वहीं अगर हम अल्टरनेटिंग करंट में बात करें तो जैसे इस पॉइंट पे बात करूं तो यहाँ कुछ अलग वैल्यू आएगी, इस पॉइंट पे बात करूं तो कुछ अलग वैल्यू आ रही है, यहाँ पे कुछ अलग वैल्यू आ रही है, यहाँ तो हर हर टाइम पे इसकी फ्लक्स की वैल्यू चेंज हो रही है। अगर फ्लक्स की वैल्यू चेंज हो रही है तो इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे, डिफ्रेंशिएशन करने के बाद जो वैल्यू आएगी वो इसका इंड्यूस्ड ईएमएफ निकल के आएगा, जो इसका इंड्यूस्ड ईएमएफ आएगा। और उसके बाद जब नंबर ऑफ टर्न्स अगर इंक्रीज होंगे डिक्रीज होंगे तो इसके अकॉर्डिंग वोल्टेज स्टेप अप और स्टेप डाउन करेगा। मेन बात फ्लक्स की है, जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है वो rate of change of flux होता है, फ्लक्स में परिवर्तन की दर होता है। डायरेक्ट में डीसी में फ्लक्स कांस्टेंट होता है, उसमें कोई चेंजिंग नहीं होती है, इसलिए इसका डिफ्रेंशिएशन अगर किसी कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो वो भी जीरो ही आता है, इसलिए इंड्यूस्ड ईएमएफ जीरो आता है। बल्कि एसी में इंड्यूस्ड ईएमएफ जीरो नहीं होता है, क्योंकि इसमें rate of change of flux की कुछ ना कुछ वैल्यू होती है, हर मोमेंट पे इसका फ्लक्स चेंज होगा, इसका हर मोमेंट पे फ्लक्स चेंज होगा, इसलिए ये देखिए, ये फ्लक्स की वेव फॉर्म है, ये फ्लक्स की वेव फॉर्म है, तो हर मोमेंट पे फ्लक्स चेंज हो रहा है। अगर करंट चेंज होगा तो फ्लक्स चेंज होगा, क्योंकि यहाँ हमने बात की थी फाई फ्लक्स is equal to होता है इंडक्टेंस इनटू करंट। अगर करंट की वैल्यू चेंज होगी तो फ्लक्स की वैल्यू चेंज होगी। यहाँ पर करंट की वैल्यू कांस्टेंट है तो यहाँ फ्लक्स की वैल्यू कांस्टेंट होगा, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होगा, इसीलिए डीसी ट्रांसफार्मर पे, ट्रांसफार्मर DC पे वर्क नहीं करता है। आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हमें ये बताइए कि जो ये ट्रांसफार्मर की कोर होती है वो किस मटेरियल की बनी होती है। ट्रांसफार्मर कोर विच मटेरियल की बनी हुई होती है, ट्रांसफार्मर कोर मटेरियल हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। और दूसरा ऐसा है कि आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि ऐसी ही थ्योरी जानने के लिए आपको कौन से टॉपिक के बारे में थ्योरी जानना, उस टॉपिक को हमें कमेंट बॉक्स में दीजिए, हम आपको उसी टॉपिक की थ्योरी समझाने की कोशिश करेंगे। आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर किसी नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।